हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो एसके प्रोग्रामिंग आज के वीडियों देखने वाला है नल पॉइंटर इस वीडियों के पहले मैंने तीन से चार वीडियों और बनाये थे अगर वो वीडियों आपके नहीं देखा है तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिशन में मिल जाएगा तो वीडियों पहले आपको वाच कर लेजिए ताकि यह वीडियों आपको आसानी से समझ में आजाए ठीक है अब इसमें मैं सिंपली एक वेरियेबल क्रियेट करता हूं ठीक है उसका नाम देता हूं पॉइंटर पीटी आप तो पहले तो हमें पता होना था है नल है माइं पता हो जब्ही हम कोई भी लॉक्त करतें तो उसमें अगल करते हैं तो उसमें स्राइबियो चो उसमें अगर गरेख लिःव करते हैं तो करते हैं इस चोर होसकि है तो स् Meg translator तो क्या होगा पहले तो यहां पर वह रोगा उसके बाद वैल्य आएगी ठीक है तो अब उसका एड्रेस क्या होगा 65524 CPU decide करता है यह अलग भी आ सकता है उसमें वेल्यू क्या होगी हमने इस वक्त इसमें कोई भी वेल्यू इनिशिलाइज नहीं कि इसलिए उसमें होगी गार बेस वेल्यू ठीक है तो जब भी हम पॉइंटर को इनिशिलाइज करते हैं तो अगर हम कोई भी वेरियेबल का क्या होता है particular condition वेर्ण होता है यानि कि अगर पोइंटर ना हो तो कुछ और अपलाइकर अगर पॉइंटर नल है तो हमें कुछ और पींपॉइंटर है काफी इंपटन है ठीक है तो पहले मैं आपको बताता हूं एक आपको किस तरह होती है और करने के बाद किस तरह हम वेल् value of ptr equal to percentage the n address of ptr equal to percentage the n ठीक है then slash n सब बहुत है मैं value चाहिए इसलिए ptr करते तो दो देन मैं address जाए address के लिए address operator का यूस करना पड़ेगा then ptr ठीक है रिशा करने से मैं क्या मिलेगा pointer के value मिलेगी और उसका particular address मिलेगा तो रन करते हैं तो आप देख सकते हो value of ptr equal to minus 28,762 and address of ptr equal to 65,524 यानि कि address तो आ नहीं वाला है क्योंकि वो cpud set करता है जब भी हम कोई भी variable create कर देता है उसका particular memory block बनता है उसका particular address होता है तो वो address last में दिख रहा है और आगे जो pointer की value है वो गारबे जा रहे है क्योंकि हमने initially उसमें कोई भी variable का address का reference नहीं दिया है अब दूस्ती बाद यह भी बता दू कि कोई भी address होता वो क्या होता है minus में यानि कि unsign होता है तो हमें इधर भी percentage you use करना जाए तो आप address को इनिचलाइज करने के लिए हमारे पास तीन नेटर है तो वन बाइवन में आपको एक प्रेंट करता हूं तो पहला में वह है कि प्रेंटर वेरियेबल इकवर टू डायरेक्ली आप कैपिटल में यूज कर लो ठीक है यह सा करने से हमारा pointer की value है वो सब्सक्राइब कर देखे अब मैं आपको दूसरा मेथड दीखाता हूं तो इसको मैं कमेट कर देता हूँ इधर स्विफ आपको लिखना PTR equal to single quotation mark में backward slash and 0 ऐसा करने से भी null pointer initialize किया जाता है ठीक है run करते हैं तो देख सकते हो आप पहरली line और दूसरी line में value of PTR equal to 0 and address of PTR equal to 65524 तो यह वो दूसरा method हुआ अब आपको मैं तीसरा method दिखा देता हूँ इसे भी में comment कर देता हूँ PTR equal to वो type casting के जरी हूँ उसे 0 या null initialize कर सकते हो तो हमारा variable कि इस type का है pointer variable जो है वो initialize pointer variable है वो initially हमने declare किया है int type का में इस इन किज़े तो आपको bracket के अंदल लिखना है int बाद में pointer sign use करना और bracket के बाद में आपको 0 लिखना और semicolor करना यह जो है वो तीसरा method हुआ तो आप देख सकते हूँ value of PTR equal to minus 28760 and address of PTR equal to 65524 value of PTR equal to 0 and address of PTR equal to 65524 तो वो तीसरा method हुआ लेकिन अब तीसरे method में करबड क्या है कि जब भी आप pointer variable declare करता हो उसकी जो डेटा टाइप है वह डेटा आपको इधर bracket में यूज़ करने है ठीक है इंटीजर टाइप का pointer है इसलिए मैंने इधर किया सब्सक्राइब करना है इसका यूज़ करते हूँ क्योंकि सबसे ज्यादा इजी है इधर भी आप सिंगल कोटेशन मार्क में स्लेज यूज़ करना है इसलिए जो पहला मैं थड़ा वो बेटर है ठीक है तो फिस से रज़ करते है अब दूसरी बात है बता दूब कि मैंने इधर बीस में किया पॉइंटर लेकिन इधर बीस मे करने के जरूरा नहीं हो मैंने आपकी अंडर्स्टेंडिंग के लिए इधर किया क्योंकि पहले में आपको प्रिंट करके दिखाता हूं कि विदाउट नॉल पॉइंटर कर देना ठीक है तो वह बात कि आपको ख्याल रगए आपके एफ्प्लेनेशन के लिए मैंने इधर आ अब नल्पोंटर के डिलेटेट जो कुछ भी थियरी है वह में अपने एश्के प्रोग्रामिंग नाम का दो अप्लिकेशन है उसमें मैं डाल दूगा अगर आपको प्रोग्रामिंग एप्लिकेशन डाउनलोड ने किया तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिक्शन में मिल तो सब्सक्राइब करनो और दूसरे बेंट के साथ शेर भी करनो तैंक्यों पर वाचिंग मा वीडियो